क्योंकि ये सरकार जूटी है करोड़ों रोपे जूटे प्रिचार पर खर्च कर रही है और मैं बता रहा हूँ इस बार जब मद्द प्रिदेश में चुनाब हो और तुम्हारे गली मोहले से अगर कोई कुटा बिल्ली भी चुनाब पर खड़ा हो जाए ना तो उसे बोट दे से भी मुझे डर लगता है बच्चे का मेसिज था कि सर मुझे सुसाइडल थोट सा रहे क्या इस साल भी सबस्प्रेक्टर की भरती नहीं आईगी सुबा में उठा मैंने उसका मेसिज पड़ा और घबरा कर उसको तुरंत कोल किया उससे कहा कि नहीं नहीं तो मितना नकारात मस्तोचो सकारात्मक रहो आचार सहीतास पहले तुम्हें सबस्प्रेक्टर भरती का विग्यापन देक्रे को मिल जाएगा परिक्षा चुन आपके बाद होगी पार्टिक्रम बही है अच्छे से ध्यान से फोकस करके पढ़ते रहो कब तक जूटा आश्मशन दे ये सरकार जूटी है और हम सिक्षकों को भी जूटा कर रखा है ये देखो क्या है सरकारी नोक्रियों में एक लाग भरतियों का लक्ष हमने पूरा कर लिया ये मद्द प्रिदेश की बीजेपी सरकार को मेरा चेलेंज है अगर तुम 30,000 पदोकर भी तुमने परिक्षा करा कर अगर न सरकार तो उसमें से लोग प्रोसेस चले उससे साब पता पढ़ता है कि सरकार की मंशा क्या है जो उस परिक्षा में इमांदारी से चेनित हुए थे वो नियाय के लिए दरदर भटक रहे लागों विद्यारती परिक्षाओं के रिजल्ड का इंतजार कर रहे लागों विद् सरकार को जड़ से उकार फेकेंगे बच्चे सीवियर डिप्रेशन में है और तुम एसे प्रिचार प्रिसार करके हमारी भावनाओं के साथ खेल रहे हो अरे हम सबको 20 लाग विद्यारती को किसी एक जगा पर खड़क करके बुला लो एक खटा कर लो और अपने आदमियों से के दो के हमारी पीट में खंजर गोब दे यू तिल-दिल करके मरने से अच्छा है कि एक बार में रट्टा खतम हो और मैं सरकार को चेताब नहीं दे र वाले और यह मेरी वीडियो आखरी में समझना यह मेरी पहली वीडियो है